अब देवी जी की जो उत्पत्ति हुई है उसमें यह है कि एक महा असुर उत्पन्न होता है, उस असुर से लोग परेशान होते हैं। उस पर उस परेशानी के बाद सारे देवता इकट्ठा होते हैं, सब ब्रह्मा विष्णु महेश सब इकट्ठा होते हैं और सब सोचते हैं कि एक ऐसी एक ऐसी महाशक्ति का निर्माण किया जाए जो इन इस राक्षसी शक्ति का समापन करे। तो ऐसी स्थिति में सब ने छोटा छोटा छोटी छोटी शक्तियों का संचयन किया और जब शक्ति का एक समूह बना, शक्ति का एक पुंज बना, तो वह देवी का स्वरूप हुआ।
जी। हम्म।
इसीलिए यह यह पता है, यह समाज को भी पता है कि जो देवी का स्वरूप है, जो स्त्री का स्वरूप है, वह शक्ति पुंज होता है, वह ऊर्जा का केंद्र होता है।
जी।
और चूंकि वहीं से जन्म होता है, देवी स्त्री के ही उससे किसी का जन्म होता है, तो स्त्री जन्म देने वाली होती है और जन्म जन्मदात्री होने के कारण, सृष्टि को उत्पन्न करने के कारण देवी जी सृष्टि को उत्पन्न करती हैं।
जी। हम्म।
स्त्री जो है वो पुरुष को उत्पन्न करती है या संतान को उत्पन्न करती है।
जी।
तो इस रूप में देखा जाए तो जो भी जो देवी का स्वरूप है, यह यह साक्षात स्त्री का स्त्री के सम्मान का ही परिचायक है। इस।